Hello friends, welcome to learn services, this is RAMSONI. आज हम बात करेंगे सीडीएस के क्वेश्चन पेपर के बारे में। क्वेश्चन पेपर कोई भी हो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। So today I am bringing the question paper CDS. CDS 2019 में पूछे गए क्वेश्चन पेपर में है और ये क्वेश्चन पेपर जो है वो जीएस का क्वेश्चन पेपर है। किसका है? जीएस का। So this is the channel, this is learn services and I am Ram Soni. Today I present this question paper. और ये अच्छी बात ये है कि जो क्वेश्चन पेपर है इसका डिस्कशन मैं ऑफिशियल आंसर की से करूंगा जो कि UPSC के द्वारा रिलीज की गई है। So that is completely 100% authentic. यदि UPSC ने मिस्टेक किया तो उसकी हम कुछ नहीं कर सकते, but I am saying this one thing, this is the very authentic answer key. तो लेट्स बिगिन दिस वन। तो ये CDS 1 का है, CDS 1 2019 का है, तो आप देख सकते हैं। So let's begin this one. आइए देखते हैं क्वेश्चन पेपर को। Let's start the question paper. Well, तो let's get the first question. Well, question पूछा गया आपसे हेनरी, हेनरी टी कोलब्रुक निम्नलिखित में से किस संस्थान में संस्कृत प्रोफेसर थे? वेल, हेनरी टी कोलब्रुक के बारे में पूछा गया क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर है Fort William College. Fort William College के प्रोफेसर थे। वेल, ऐसे क्वेश्चन का रिप्लाई करना is quite difficult question, it's not that easy to reply that question. दूसरा क्वेश्चन है दक्कन कृषक राहत अधिनियम उन्नीस अठारह सौ उन्यासी। दक्कन कृषक राहत अधिनियम अठारह सौ उन्यासी को निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के साथ अधिनियमित किया गया? इसका सही आंसर है सी, मतलब ऋणग्रस्तता वाली जमीन की बिक्री बाहरी व्यक्तियों को किए जाने पर प्रतिबंध लगाना। ऐसे कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स रखे गए, तो ये आप याद रखेंगे। दक्कन कृषि राहत अधिनियम अठारह सौ नवासी उन्यासी। अगला है ब्रिटिश सरकार द्वारा दामिन इको, दामिन इको का निर्माण निम्नलिखित में से किस समुदाय को बसाने के लिए किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, this one of the well known question. यह है संथाल। ब्रिटिश सरकार द्वारा दामिन इको का निर्माण निम्नलिखित में से संथाल जो समुदाय है उसको बसाने के लिए किया गया। ये आप जरूर याद रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके लिए परिसीमा कानून, जो परिसीमन कानून होता है जो ब्रिटिश द्वारा अठारह सौ उनसठ में पारित किया गया, निम्नलिखित में से किस विषय को संबोधित करता है? और इसका सही आंसर है साहूकार और रैयत के मध्य हस्ताक्षरित ऋण अनुबंध पत्रों की वैधता केवल तीन वर्ष के लिए होगी। इसका मतलब ये था परिसीमा कानून। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप याद रखेंगे। वैसे भी सीडीएस के जीएस के क्वेश्चन पेपर काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी स्टैंडर्ड होता है, आप देख सकते हैं। You can see it, this is quite difficult question. अठारह सत्तावन के विद्रोह के दिनों में इनमें से किसे डंका शाह के नाम से जाना था? डंका शाह काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और ये हैं मौलवी अहमदुल्ला शाह। मौलवी अहमदुल्ला शाह को डंका शाह के नाम से जाना था, तो ये आप याद रखेंगे। अठारह सौ छप्पन का सारांश समरी समझौता, अठारह सौ छप्पन का एक हुआ समरी समझौता, सारांश समझौता। ये सारांश समझौता निम्नलिखित में से किस पूर्व धारणा पर आधारित है? इसका सही आंसर है आपका बी, ताल्लुकदार यहाँ पर है तालुकेदार दस्तंदाज थे, इनकी भूमि में कोई स्थायी पर्ण नहीं था। दिस इज द ऑप्शन, ये आप याद रखेंगे, दिस इज क्वाइट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन आपके लिए, just one second, here you go, I got it. Well, ये क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका, पूछा गया 1990 में अंतर्राष्ट्रीय परिषद का प्रतिस्थापन किस आयोग की संस्तुति पर किया गया? अंतर्राष्ट्रीय पर, अंतर्राज्यीय परिषद की बात कर रहे हैं, इंटर स्टेट काउंसिल की बात कर रहे हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है देखा जाए तो ये, ये है सरकारी आयोग, वेल नोन क्वेश्चन है। सरकारी आयोग किस चीज़ के लिए है? ये है अंतर्राष्ट्रीय परिषद के लिए। लेकिन यहाँ पे जितनी और कमेटी भी है, पुंछी आयोग है, राजा मन्नार हैं, ये सब अंतर्राज्यीय परिषद के लिए है। तो ये क्वेश्चन आपको थोड़ा कंफ्यूज जरूर कर सकता है। अगले क्वेश्चन है, किस न्यायालय द्वारा न्यायाधिकरण के आदेश को रद्द करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट जारी की जाती है? किसी न्यायालय द्वारा न्यायाधिकरण के आदेश को रद्द करने के लिए, रद्द करने की बात कर रहे हैं, तो ये क्वेश्चन रिट का है और काफी बढ़िया क्वेश्चन है। यह उत्प्रेषण, तो ये आप याद रखेंगे, इसे वेरी इंपॉर्टेंट। उत्प्रेषण जारी किया जाता है तो ये आप याद रखेंगे। This is the official answers of CDS paper. वैसे देखा जाए तो उत्प्रेषण देखा जाए तो डिसीजन देने के बाद क्या आता है, प्रतिषेध बहुत सारे लोगों ने लगा रखा है, प्रतिषेध देखा जाए तो पहले ही क्या आता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेल नोन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके लिए, भारत के संविधान की आधारभूत संरचना में परिवर्तन करने की शक्ति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका सही आंसर है बी, 1 और 2, 1 और 2 स्टेटमेंट सही है, मतलब यह संसद की संशोधन करने की शक्ति के विस्तार के परे है। पहला इंपॉर्टेंट आधारभूत संरचना, मतलब हम बात कर रहे हैं फंडामेंटल स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, आधारभूत संरचना की बात कर रहे हैं, बेसिक स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। यह जनता के द्वारा संविधान सभा में प्रतिनिधियों के माध्यम से प्रयोग किया जा सकता है, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। तो कुल मिला के ये दो स्टेटमेंट सही हैं। आधारभूत संरचना आपको पता होगा केशवानंद भारती केस में पहली बार बेसिक स्ट्रक्चर को, अ, की बात की गई थी सुप्रीम, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो ये आप याद रखेंगे, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन आपके लिए, let me bring the next question for you. अगले क्वेश्चन है, जब आपातकाल की उद्घोषणा प्रचालन ऑपरेशन में हो, है ना, आपातकाल की उद्घोषणा, तब निम्नलिखित में से किसे अपवाद स्वरूप छोड़कर सभी मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए, प्रवर्तन के लिए न्यायालय में जाने का अधिकार निलंबित रहता है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, one of the very important question. इसका सही आंसर है ए, मतलब अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 के अलावा बाकी सारे कैंसिल कर दिए जाते हैं, ये आप याद रखेंगे। और ये जो है नेशनल इमरजेंसी यूजुअली, अ, उस कंडीशन में होती है जब आप वार और एक्सटर्नल एग्रेशन के मामले में यदि आर्म्ड रिबेलियन की बात करें तो यहाँ पे 19, 20 और 21 तीनों बचे रहते हैं, तो ये आप याद रखेंगे। और अगला क्वेश्चन आपके लिए, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद निर्धारित करता है कि राज्य कोष से संपोषित कुओं, तालाबों एवं स्नान घाटों का प्रयोग करने से किसी भी नागरिक को वंचित नहीं किया सकता? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर बी। अनुच्छेद 15 बोलता है प्रोटेक्शन इन केस ऑफ, तो प्रोटेक्शन सॉरी इसमें दिया गया है एक प्रोटेक्शन कि आपके साथ किसी भी तरह से डिस्क्रिमिनेशन ना हो। आ, तो ग्राउंड है religion, race, caste, sex, place of birth, ये सारे ग्राउंड आपके लिए हैं। रिलीजन मतलब धर्म है ना, रेस है, कास्ट है, सेक्स है और प्लेस ऑफ बर्थ है। ये सारी चीज़ें लिखी गई हैं, पांच चीज़ें लिखी गई हैं, तो आप इसको याद रखेंगे। This important very simple question है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ को इनमें से किसे किसने स्थापित किया? अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को जरूर याद रखें। इसका सही आंसर है C, doctor B R Ambedkar ने स्थापित किया, इसको आप याद रखें। This is very important question. Akhil Bharatiya Sangh को बोलते हैं, that's also called as All India Scheduled Caste Federation. तो कुछ वर्ड जो ऐसे हैं जो इंग्लिश में ज़्यादा पॉपुलर होते हैं, तो इसको आप याद रखें। अगला क्वेश्चन आपके लिए, पॉल एलन, पॉल एलन जिनका निधन अक्टूबर 2018 में हुआ, किसके सह संस्थापक थे? This is quite very good question. इसका सही आंसर है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक थे, ये आप याद रखेंगे पॉल एलन। मोबाइल ऐप है एक सी विजिल, किस चीज़ के लिए सहायक है? ऑप्शन पूछ दिए गए हैं आपके सामने और इसका सही आंसर है निर्वाचन आबद्ध राज्यों में आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के बारे में सूचना देने में। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है सी विजिल, इसको आप याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक है प्रहार, प्रहार क्या चीज है? ऑप्शन आपके सामने और इसका सही आंसर है सतह से सतह पर मार करने वाली एक मिसाइल है। प्रहार एक मिसाइल है जो सरफेस टू सरफेस ऑपरेशन करती है, तो आप याद रखेंगे प्रहार, दैट्स प्रहार। ओके, अगले क्वेश्चन आपके लिए, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2018 इनमें से किसे प्राप्त हुआ है? 2018 की बात कर रहे हैं राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, और इसका सही आंसर है, the right answer for this question is B, S Mirabai Chanu और विराट कोहली, इनको दिया गया है। एस मीराबाई और चानू और विराट कोहली को दिया गया राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सन 2018 का। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पाक्योंग विमान पत्तन कहाँ स्थित है? वेल, पाक्योंग विमान पत्तन काफी इंपॉर्टेंट भी है और काफी न्यूज में भी था। इसका सही आंसर है सिक्किम, सिक्किम में स्थापित है, तो इसको आप याद रखेंगे, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस की बात कर रहे हैं, इंटरनेशनल रूरल वुमेन्स डे कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है डी, 15 अक्टूबर को मनाया जाता है, तो इसको आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन वह पहला भारतीय है जिसे पुलित्जर पुरस्कार प्राप्त हुआ है? वेल, पुलित्जर की बात करें तो ये पुलित्जर पुरस्कार प्राप्त हुआ है गोविंद बिहारी लाल को, तो ये क्वेश्चन आप जरूर याद रखें, गोविंद बिहारी लाल को मिला पुलित्जर पुरस्कार, प्लीज नंबर 1। अगला क्वेश्चन आपके लिए, let me bring the next question for you.
सौरभ तिवारी निम्नलिखित में से किस खेल में अग्रगण्य हैं? सौरभ तिवारी का नाम पूछा गया है, बहुत ही sorry Saurabh Chaudhary, sorry I am sorry for that, Saurabh Chaudhary, ये क्वेश्चन इसका सही आंसर है निशानेबाजी। सौरभ चौधरी निशानेबाजी संबंधित हैं, one of the well known player Saurabh Chaudhary. माघ के नियम में निम्नलिखित में से कौन सी एक पूर्वधारणा नहीं है? माघ के नियम में वेल इसका यदि इंग्लिश ट्रांसलेशन यदि आप देखें तो which is not assumption of law of demand, law of demand, okay. तो चलिए अब बात करते हैं इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है, right answer for this question is option C, उपभोक्ता प्रदर्शन प्रभाव से प्रभावित होते हैं। तो मार्ग के नियम में ये बिल्कुल नहीं है, उपभोक्ता की रुचि और वरीयता में कोई बदलाव नहीं होता, ये दिया गया है। दूसरा, उपभोक्ता की आय नियत सतत बनी रहती है या स्थानापन्न वस्तुओं के दाम में कोई परिवर्तन नहीं होता, ये मार्ग का नियम है, लॉ ऑफ डिमांड है, लेकिन इसमें ये सी वाला ऑप्शन नहीं होता, तो ये आप याद रखिए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? वेल, देखा जाती क्वेश्चन काफी बढ़िया है और इसका सही आंसर है डी, जब पूर्ण उपयोगिता अधिकतम होती है, सीमांत और औसत उपयोगिता एक दूसरे के बराबर होती है। ये स्टेटमेंट सही नहीं है। इस तरह क्वेश्चन UPSC पूछती है, इट्स क्वाइट डिफिकल्ट वन, क्योंकि आपको तीन जज करने होते हैं कौन सा सही है। तो एलिमिनेशन से आप ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, इसमें जैसे सही क्या है, जब पूर्ण उपयोगिता अधिकतम होती है, सीमांत उपयोगिता शून्य होती है, है ना। जब पूर्ण उपयोगिता घटती है, सीमांत उपयोगिता नकारात्मक होती है। जब पूर्ण उपयोगिता बढ़ती है, सी-, सीमांत उपयोगिता सकारात्मक होती है। तो इस डिफरेंट डिफरेंट स्टेटमेंट है, इंग्लिश में डिफरेंट वर्डिंग इसकी होती है। आ, लिखा है when total utility is maximum marginal utility is zero, when total utility is decreasing marginal utility is negative, when total utility is maximum marginal and average utility are equal to each other. Quite difficult question, economic term है। उदासीनता वक्रों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, one of the very important question. इसका सही आंसर है बी, एक और दो। देखा जाए तो इसमें उदासीनता वक्र उद्गम मूल की ओर उत्तल है, और दूसरा है उच्चतर उदासीनता चक्र वक्र उच्च स्तरीय तुष्टि दर्शाता है। तो ये आप याद रखेंगे उदासीनता वक्रों के बारे में। पूछा जा रहा है आप लोगों से indifference, indifference curves, indifference curves, indifference curves, alright. तो इसको आप याद रखेंगे। इसका सही आंसर क्या है? Right answer for this question is B, means 1 and 2 are right answer. Indifference curves are convex to the origin and higher indifference curves represents higher level of satisfaction. तो ये आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, एक संयुक्त पूंजी कंपनी, ज्वाइंट स्टॉक कंपनी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको पता नहीं इनमें से कौन सा कथन सही है। वेल, देखा जाए इसका सही आंसर है डी, मतलब सारे स्टेटमेंट सही हैं इसमें। मतलब इसका एक कानूनी अस्तित्व होता है, शेयरधारकों का सीमित दायित्व होता है, इसका एक लोकतंत्रीय प्रबंधन होता है, इसका एक सामूहिक स्वामित्व होता है। तो कुल मिलाकर ये चारों स्टेटमेंट सही है, ये आप याद रखेंगे। यहाँ पर पूछा गया है ज्वाइंट स्टॉक कंपनी के बारे में, तो सारे स्टेटमेंट सही हैं। It has a legal existence, there is limited liability of shareholders, it has a democratic management, it has a collective ownership. Alright, अगला क्वेश्चन है, जब कोई वस्तु अथवा उत्पादित कारक उनके मूल्य पर ध्यान दिए बिना मात्रा में पूर्णतः निश्चित होते हैं तो आपूर्ति वक्र कैसा होता है? वेल, इकोनॉमी का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वाइट डिफिकल्ट क्वेश्चन। ये है ऊर्ध्वाधर होता है, ये आप याद रखेंगे। यदि आपके तब भी समझ नहीं आया तो मैं इसको बताता हूँ फिर से। When some goods are productive factors are completely fixed in amount regardless of price, the supply curve is. तो सप्लाई कर्व कैसा होता है इसमें? Supply curve is vertical, supply curve vertical होता है, तो ये आप याद रखेंगे। It's very important question. अठारह सौ सत्तर के दशक में बम्बई सचिवालय का अभिकल्प डिजाइन किसने तैयार किया? बम्बई सेक्रेटरीट की बात की जा रही है और इसका सही आंसर है H Saint Clair Wilkins. S Saint Clair Wilkins ने इसको तैयार किया था, तो ये आप याद रखेंगे। That's very important question. Calcutta में महाकाली पाठशाला की संस्थापिका कौन थी? वेल, काफी बढ़िया क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है संत माताजी महारानी तपस्विनी, ये इसकी संस्थापक थी, तो ये आप याद रखेंगे। That's very important question. अगला पूछा है किस यूरोपीय शासक ने अवलोकित किया कि ध्यान में रखो कि भारत का वाणिज्य विश्व का वाणिज्य है, जो भी इस पर पूरी तरह से नियंत्रण रखेगा वही यूरोप का अधिनायक होगा। ये स्टेटमेंट किस शासक ने बोला था? काफी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, ये है रूस का Peter the Great. Peter the Great ने स्टेटमेंट दिया था, तो ये आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है किस यूरोपीय यात्री ने आलोकित किया कि एक हिंदू स्त्री कहीं भी अकेली जा सकती है, यहाँ तक कि सबसे अधिक भीड़ भाड़ वाली जगहों में भी, और उसे कभी भी निकम्मे आवारागर्दों की गुस्ताख नजरों एवं परिहासों से डरने की आवश्यकता नहीं है। किसी, किस यूरोपीय यात्री ने यह अवलोकित किया? बेसिकली एक ऑब्जर्वेशन था उस टाइम पे, that's why we can say that thing, this is quite important one. और इसका सही आंसर है डी, अबे जे ए डबाइस। तो ये इन्होंने स्टेटमेंट दिया था। ऐसे स्टेटमेंट इतने आसान नहीं होते इसको याद करना, but this is quite question. पुस्तक है एक plagues and peoples, plagues and peoples का लेखक कौन है? और इसका सही आंसर है William H McNeill. William H McNeill ने किताब लिखी है, तो इस क्वेश्चन को आप याद रखेंगे। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन है किस भारतीय समाजशास्त्री ने तर्क दिया कि एक सदृश हिंदुत्व के विचार का निर्माण पश्च ज्ञानोदय यूरोप के सांस्कृतिक अहंकार के द्वारा हुआ है? वेल, इसका सही आंसर है आपका ए, आशीष नंदी ने एक स्टेटमेंट दिया है, तो ये आप याद रखेंगे। ऐसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन काफी डिफिकल्ट होते हैं, बट फिर भी उप मुख्य संकट सब प्राइम क्राइसिस शब्द निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित है? सब प्राइम क्राइसिस की बात की जा रही है और इसका सही आंसर आर्थिक मंदी से संबंधित है, तो ये आप याद रखेंगे सब प्राइम क्राइसिस। 947 के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा लाया गया एक परिवर्तन निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है पूछा जा रहा है, इसका सही आंसर है सी, नया संविधान के निर्माण एक सत्ता का स्रोत राजमुकुट था, तो ये बिल्कुल गलत है। एक अंतिम संविधान प्रदान करने के लिए भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस को संशोधित किया गया था। भारत की अधीनता को समाप्त किया गया। भारतीय गणराज्य का संविधान संवैधानिक प्रमुख गवर्नर जनरल था उस समय, यही था, है ना, तो इसको आप याद रखेंगे।
राज्य विधानमंडल की बात करें, मैं विधान परिषद के उपबंध में संबंधित संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। इसमें कई सारे आंसर दिए हैं। These are one of the quite important question. काफी बढ़िया क्वेश्चन है देखा जाए तो इसका सही आंसर है सी, कुल सदस्यों का बारहवां अंश स्थानीय निकायों और सत्ताओं से मिलकर बने निर्वाचक मंडलों द्वारा निर्वाचित होता है। ये स्टेटमेंट देखा है तो गलत है। बिहार एवं तेलंगाना राज्य विधान परिषद है, बिल्कुल सही है। किसी राज्य के विधान परिषद में सदस्यों की कुल संख्या विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या से एक तिहाई से अधिक नहीं होगी। कुल सदस्यों का बारहवां अंश राज्य में निवास कर रहे स्नातकों द्वारा निर्वाचित होगा, ये भी बिल्कुल सही है, लेकिन स्थानीय निकायों के मामले में ये गलत है। बारहवां अंश नहीं होता, इस मोर देन दैट। अगले भारत के संविधान में भाग नौ में किए गए निर्धारण के अनुसार पंचायतों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। काफी बढ़िया क्वेश्चन है देखा है तो, और इसका सही आंसर आपके सामने स्क्रीन में है और इसका सही आंसर है ए, पंचायतों की बैठकों में मताधिकार का प्रयोग करने के लिए किसी पंचायत के अध्यक्ष को जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित किए जाने की आवश्यकता है। किसी पंचायत के अध्यक्ष को जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित करने किए जाने की आवश्यकता है, ये बिल्कुल गलत है। अगले ऑप्शन सही है, जैसे राज्य विधानमंडल को यह निर्णय लेने का अधिकार है कि पंचायतों में अध्यक्षों के पदों को अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियां अथवा महिलाओं के लिए आरक्षित किया जाए अथवा नहीं, ये राज्य विधानमंडल के पास पावर होगा। प्रत्येक पंचायत पांच वर्षों की अवधि तक बनी रहेगी अगर उससे पहले भंग ना हुई हो, पहले भंग ना हुई हो। राज्य विधानमंडल लिप द्वारा पंचायतों के लेखाओं के अंकेक्षण, लेखा परीक्षण के लिए उपबंध बना सकता है। तो ये आप याद रखेंगे, all the statements are right. Well, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रशासनिक न्यायाधिकरण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। वेल, प्रशासनिक न्यायाधिकरणों के बारे में पूछा जा रहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव है ना, तो इसका सही स्टेटमेंट नहीं है पूछा गया है। तो ऐसे क्वेश्चन काफी लंबी होते हैं देखा है तो इसका सही आंसर है सी, संसद के कानून द्वारा स्थापित न्यायाधिकरण अपील करने की विशेष इजाजत देने के लिए सभी न्यायालयों के क्षेत्राधिकार को अपवर्जित करता है। तो ये दस रॉन्ग स्टेटमेंट। बाकी स्टेटमेंट सही है, जैसे संसद विधि एवं संघ द्वारा संघ एवं राज्य दोनों ही स्तरों पर प्रशासनिक न्यायाधिकरणों का गठन कर सकती है, बिल्कुल सही पॉइंट है। लोक सेवाओं के लिए नियुक्त किए गए व्यक्तियों की सेवा शर्तों तथा भर्ती संबंधित शिकायतों एवं विवादों की जांच पड़ताल न्यायाधिकरण कर सकता है, बिल्कुल सही है। और न्यायाधिकरणों की स्थापना करने वाला कानून प्रक्रियाओं के लिए उपबंध कर सकता है, जिसमें अनुसरण किए जाने के लिए साक्ष्य के नियम भी शामिल हैं। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है। यूजुअली UPSC ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछती है, नहीं है वाला बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक ऐसी बाजार परिस्थिति जिसमें बहुत सी कंपनियां मिलते जुलते किंतु असवर्षम समरूप नहीं है उत्पाद बेचती है कहलाती है। वेल, इकोनॉमी का काफी बढ़िया टर्म है देखा जाए तो, और इसका सही आंसर है सी, एकाधिकार प्रतियोगिता। तो इसको आप याद रखेंगे। वेल, देखा जाए तो इसके लिए बहुत ही यूनिक टर्म है monopolistic competition. A market situation when many firms sell similar but not identical products is termed as monopolistic competition. इसको आप याद रखेंगे, बहुत ही वेल नोन क्वेश्चन है। कुछ टर्मिनोलॉजी इंग्लिश में ज़्यादा इजी पड़ती है, but that's why you should study some terms in English as well, है ना। इसलिए हिंदी का पेपर सॉल्व करते वक्त इंग्लिश के वर्ड को जरूर देखें।
अगला क्वेश्चन है 2017-18 के दौरान भारत में मुद्रास्फीति संतुलित रही है। इसको सही बताना है कि इसमें कौन सा बेसिकली सही है। देखा दोनों ही स्टेटमेंट सही है। 2017-18 के दौरान भारत में मुद्रास्फीति संतुलित रही, बिल्कुल सही। खाद्य संबंधी मुद्रास्फीति विशेषकर दालों एवं सब्जियों में इस दौरान उल्लेखनीय कमी रही। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसको आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्राकल्पना या मानती है किसी भी समय अवधि में व्यक्ति उपभोग उस व्यक्ति के लिए उपलब्ध संसाधनों उसकी पूंजी पर प्रतिलाभ की दर तथा उस व्यक्ति की उम्र पर निर्भर करती है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है सी, जीवन चक्र प्राकल्पना। ये आप याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। This is the very important question. जीवन चक्र, लाइफ साइकिल हाइपोथेसिस की बात कर रहे हैं तो इसको आप याद रखेंगे। वेल, अगला क्वेश्चन आपके इसलिए जॉन मेनार्ड कीन्स के अनुसार रोजगार निर्भर करता है। तो ये क्वेश्चन काफी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है देखा जाए तो, और इसका सही आंसर है आपका सी, प्रभावी मांग पर। प्रभावी मांग पर डिपेंड करता है, तो इसको आप याद रखेंगे। दैट्स क्वाइट इंपॉर्टेंट लिखा गया है इसमें इफेक्टिव डिमांड पे है ना, तो ये आप याद रखेंगे। ऐसे क्वेश्चन कीन्स पे है बेसिकली। ये क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी में बड़ी आसानी से मिल जाएगा, employment depends upon effective demand. अगला है आ, करारोपण। ओके, ये क्वेश्चन भी almost we got so many question, 40 question हो चुके हैं। तो ये क्वेश्चन अभी यहीं से वाइंड अप करूंगा मैं। uh, जो अगले क्वेश्चन हैं वो अगले वीडियो में अपलोड किए जाएंगे, तो आप ऐसे वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन डिफिकल्ट होते हैं but some time you have to watch this question as well. ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं आपके सिलेक्शन के लिए। You must open up little bit, आपको बाकी एरियाज में थोड़ा सा स्ट्राइक करना होता है। So that's all for now. बाकी जो, जो वीडियोस हैं अगले सीरीज़ को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये, ये काफ़ी एक बिग कंपाइलेशन में कर रहा हूँ, जितने भी पेपर हुए हैं ऑल ओवर इंडिया में उन सभी क्वेश्चन पेपर्स को हम कवर करेंगे। और ये question paper official answer key के साथ मैं कवर करूंगा। ऑफिशियल आंसर की यदि नहीं है तो उसको कवर नहीं करूंगा। That's why I want to have 100% accuracy. 100% यदि psc ने एक्यूरेसी जब बनाई है तो definitely I will take care of that thing. और दैट्स ऑल फॉर नाउ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे आपको सरप्राइज का नोटिफिकेशन मिल जाए। आप सभी लोग यहाँ पे आए, इसके thank you so much and do not forget to like the video. Thank you so much, bye bye, take care, thank you.